मेरे का मागरे मदनी दप्पा गमदनी गमदनी दप्पा असलाम लेकुम नाजरेन महफल शब की एक और खुबसूरत महफल के साथ आपकी मेसपान जेबा अली आपकी खिदमत में हाजर है नाजरीन आज जो गलुकारा हमारी इस महफल को रोशन करने के लिए आई हैं उनके बारे में मैं बताती चलूं कि उन्होंने 12-13 साल की उमर से गलुकारी का अगास किया सबसे पहले भावलपूर से घजल गाई और फिर जब बाकाइदा गलुकारी का सलसला शुरू हुआ तो फिर उन्होंने सिराइकी और पंजाबी को मिला कर गलुकारी का धंग अपना आया वो घजल और लोक मौसे की दोनों यकसा महरत से गाती हैं बलके मैं साथ साथ बताती चलूं कि घजल के सफ़े अवल गलुकारों में शामिल होती हैं वो अपने उस्ताद अफजल अली खान साहब के साथ वो कराची तश्रीफ लाए और उन्होंने बें तहा शोहरत पाई नाम तो खुबसूरत है ही गाने का अंदास उससे भी जादा खुबसूरत है आई ये इस तकबाल करते हैं गुलबहार बानों का असलाम लिए सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहां तश्रीफ लाएं बहुत शुक्रिया आप लोगों गभी गुलबहार बाने साहिबा मेहफिल का आगास किस खजल से करेंगे ये शायर अमजद साब की खजल पेश करूंगी और ये धुन उस्ताद मुहमद अफसल खान साब की उमीद है कि आप सब को पसंद आएगी जरूर जरूर चेहरे पे मेरे जुफ को फेलाओ किसी दिन चेहरे पे मेरे जुफ को फेलाओ किसी दिन क्या रोज गरज दे क्या रोज गरज दे बरस जाओ किसी दिन चेहरे पे मेरे जुफ को फेलाओ किसी दिन क्या रोज गरज दे बरस जाओ किसी दिन चेहरे पे मेरे जुफ को फेलाओ किसी दिन राजों की तरहां उत्रो मेरे दिल में किसी शर्ट राजों की तरहां उत्रो मेरे दिल में किसी शर्ट दस्तक पे मेरे हाथ की खुल जाओ किसी दिन क्या रोज करच थे हो बरस जाओ किसी दिन और दस्तक पे मेरे हाथ किसी दिन मुश्रबू की तरहागा गुश्रो मेरे दिल की गली से खुश्रबू की तरहाग गुश्रो मेरे दिल की गली से पूलों की तरहाग मुझ पे विखर जाओ किसे दिन क्या रोज गरचते हो क्या रोज गरचते हो वरस जाओ किसी दिन चेरे पे मेरे जुल्फ को पहलाओ किसी दिन गुश्रे जो मेरे घर से तो रुक जाए सितारे गुश्रे जो मेरे घर से तो रुक जाए सितारे इस तरहा मेरी रात को चमकाओ किसी दिन क्या रोज गरचते हो वरस जाओ किसी दिन चेरे पे मेरे जुल्फ को पहलाओ किसी दिन आपका सबसे पसंदिदा शायर जिसको आप सबसे जादा गाना चाहें यूत मैं सबको गाती हूँ पसंदिदा कोई एक पसंदिदा यह नहीं मैं कह सकती कि आप नाम नहीं देना चाते हैं सारे पसंदिदा सब पसंदे अब आप हमें क्या सनाएंगी मैं घजर सुनाओंगी फैज अमत फैज अब की आप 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 … … सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे बेशक्सितम जनाब के सब दो से ताना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे बेशक्सितम जनाब के सब दो से ताना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे हाँ जो जपा भी आपने की काइदे से की हाँ जो जपा भी आपने की काइदे से की हाँ हम ही कारबंदे उसूले वफाना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे आए तो यूंके जैसे हमेशा थे महरबाद आए तो यूंके जैसे हमेशा थे महरबाद दूले तो यूंके गोया कभी आशना ना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे हर चारा गड़ को चारा गरी से गुरेज था और चारा गड़ को चारा गरी से गुरेज था वरना हमें जो जुकते बहुत ला जवाना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे बेशक सितम जनाब के सब दोस दाना थे सच है हमी को आपके शिक्वे बजाना थे आपके शिक्वे बजाए कि रुपकों को आपके श्रॉफ कि रखत्व जुकते लागगाए लुपकों क मुपकों के वाना थे पाकESतानी फिल्मों के लिए कितना गाया है। मैंने दो फिल्मों में गाया था, चोरों की ब्रात और चोरों के बादशाह में। इस दो फिल्म है। उसके बाद सिलसलह जारी क्यों नहीं रहा है। میरा रुछ हान ज्यादा गजल की तरफ था तो मैंने घजली चुज़ की तो फिल्मों में गाने के लिए वक्त जाहिए होगा? जी वक्त चाहिए होगा इस वज़ाई होगा? चाहिए बिलकुल हमारे हाजरीन में हमारे साथ सलामत साहब बैठे हैं हम उनसे थुड़ी सी बात करते हैं गुलबाहर बानो साहबा के बारे में क्या कहना थे हैं? माशेएलला गुलबाहर बानो हमारे मुलक का एक खुबसूरत लिसा है और इनकी जितनी भी घजले हैं लोग बड़े पसंद करते और हम लोग भी उनको बहुत इज़त से देखते हैं और बहुत ही खुब्सूरत गाती है, इसमें कोई शक्राइब बहुत शुक्रिया है, मेज़गानी. अब आप क्या सुना रही है हमें? अख्तर शेरानी साब का अख्याम है, और उसकी दुन भी उसाद मौमद अफसल खान साब ने तर्दीद दी. वो कभी मिल जाए तो क्या कीजिये वो कभी मिल जाए तो क्या कीजिये रात दिन सुरत को देखा कीजिये वो कभी मिल जाए तो क्या कीजिये रात दिन सुरत को देखा कीजिये वो कभी मिल जाए तो क्या कीजिये चांद नी रातों में तेख भूल को चांद नी रातों में एक एक फूल को रेक दिन कहती है सजदा कीजिये वो कभी मिल जाए तो क्या कीजिये रात दिन सुरत को देखा कीजिये वो कभी मिल जाए तो क्या कीजिये चा कीजिये उन्ज भर जो तमन्ना बरनाए उन्ज भर उन्ज भर उसकी तमन्ना कीजिए तो कभी मिल जाए तो क्या कीजिए रात दिन सुरत को देखा कीजिए तो कभी मिल जाए तो क्या कीजिए पूछ बैठे है हमारा आलगो पूछ बैठे है हमारा आलगो पेठे हमारा आलगो तो कभी मिल जाए तो क्या कीजिए रात दिन सुरत को देखा कीजिए तो कभी मिल जाए तो क्या कीजिए बुलबाहर भानो साहिबा अब हमें अपने अपने अवार्ड्स का सिलसला थोड़ा सा बताया बहुत से अवार्ड मिले हैं जैसे कि मैंने अभी बताया आपको सिदारती अवार्ड भी मिझे मिला है इसके लावा आपके अब तक आडियो एल्बम्स और विडियो कितने आ चुकें कुछ उसका बताया सिलसला बस मीक्स है सब घजल भी है लोग गीद भी है पजाबी सरह की आज तक घजल से हटके गाना क्यों नहीं पसंद किया सिर्फ घजलें क्यों घजलें इसलिए कर रही हूं कि कम रह गए हैं आर्टिस्ट घजल के बिलकुल बिलकुल तो मेरी दुआ है कि अल्ला और भी आर्टिस्ट लाएं जो घजल गाएं और सामने आएं उनके लिए भी दुआ करती हूं जो इस वक्त बिमार हैं जा काम करनी रहें तो काफी आर्ट सा हो गया है घजलें गाते हैं लोगों को जैसे के फरीदा खनम से बने गाया है कि बालबानों से बने गाया है वे इस दुनिया में नहीं नहीं है लड़के भी आएं लड़कियां भी आएं मेरी तो दुआ है बिलकुल माशाला बहुत अच्छी से हैं अब आप हमें क्या सुनाएंगे और साथ ही साथ कुछ परमाईशे हैं यहांपर मुस्फी का ये इकलाम है हुआ है आप हुआ हुआ है हुआ हुआ है फुर्सत मिले जो तुम को किसी रात दो घड़ी कर जाएं किसी से मुलाकात दो घड़ी फुर्सत मिले जो तुम को किसी रात दो घड़ी ता दिल में ये के जागेंगे अम वात नीम शब ता दिल में ये के जागेंगे अम वात नीम शब पर आँख जब खुली के रही रात दो खड़ी कर जाएं किसी से मुलाकात दो खड़ी फुर्सत मिले जो तुम को किसी रात दो खड़ी जेरे पलत बस उसको किसी रात दो खड़ी गनीमत ही जानी है सेरे पलग पसमस को गनीमत ही जानी है या रूकटे जो चैन से वकात दो खड़ी कर जाएए किसी से मुलाकात दो खड़ी फुरसत मिले जो तुम हो किसी रात दो खड़ी हसरत ये रह गई के शबे वसर भी सनू फुसरत ये रह गई के शबे वसर भी सनू इतना नहीं के तुम से करे बात दो खड़ी कर जाएए किसी से मुलाकात दो खड़ी फुरसत मिले जो तुम को किसी रात दो खड़ी फुरसत मिले जो तुम को किसी रात दो खड़ी अफाक साब बैठें जहाद अफाक साब तो घजल गाते हुए जरा थुरा इचके चाहट हो रही थी बिल्कुल तो ये महसूस होता है कि सामने शायर बैठे हूँ तो कुछ गलत ना हो जाए बिल्कुल तो फिर हम उनसे थोड़ी सी बात भी करते हैं और ये पता करते हैं उनको कैसी लगी है घजल गुल बहार बानो का नाम किसी तारूफ का मोहताज नहीं है यही दुआ है कि हम शायरों के नसीब में जो बहार बहुत ही कलील मुदत के लिए आती है ये सदा उस बहार में जगमागाती रहें और गुल बहार बनकर सदा जब है शुक्रिये लिए गुल बहार साहब हमारे पास यहां कुछ फर्माइशे भी है तो हम देखते हैं आप फर्माइश करना चाहते लिए अस्टेन काजमी साहब की एक घजल है प्लीज वो सुना दिए जी बिल्कुर मैं पेश करती है यह दुन भी उस्ताद मौमद अफसलफान साब की एक यह हसकर बात जो टाली गई है यह हसकर बात जो टाली गई है महबत की बिना डाली गई है यह हसकर बात जो टाली गई है महबत की बिना डाली गई है यह हसकर बात जो टाली गई है दले है दिल के टुकडे आस्मों में दले है दिल के टुकडे आस्मों में महबत इस तरह पाली गई है महबत की बिना डाली गई है यह हसकर बात जो अभी जल्दी क्या है पिर मिलेंगे अभी जल्दी क्या है पिर मिलेंगे अभी जल्दी क्या है पिर मिलेंगे मेरी हर बात यू डाली गई है महबत की बिना डाली गई है यह से कर बात जो मुझे हर काम ठुकराया गया है मुझे हर काम ठुकराया गया है मुझे हर काम ठुकराया गया है मगर बात अपनी मन वाली गई है महबत की बिना डाली गई है यह से कर बात जो डाली गई है महबत की बिना डाली गई है यह से कर बात जो झाली गई है कर दो गुलबाहर भानो साइबा गुलुकारी के हिसाब से सब पसंद करते हैं आपका फेवरेट गुलुकार कौन है मैडम नूल शाब मैदी असन साब फरीदा खानम इकबाल भानो सब हमारे पास फर्माइश है यहाँ एक दाख देलीवी के अगर कोई गजल गा दें तो बड़ी अ हाँ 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 सितन ही करना जफा ही करना निगाह उल्फत कभी ना करना तुम्हें कसम है हमारे सर की हमारे हक में क्मी ना करना सि तम हे करना चप आई करना निगाह उल्पत कभी ना करना तुम्हें कसम है हमारे सर की हमारे हक में क्मी ना करना सितन ही करना, जपा ही करना हामारी मैयत पे तुन जो आना तो चार आसों गिरा के जाना हामारी मैयत पे तुन जो आना तो चार आसों गिरा के जाना जरा रहे पास आखिरू भी नहीं हमारी हसी न करना तुम्हे कसम है हमारे सर की हमारे हक में कमी न करना सितन ही करना जपा ही करना कहां का आना कहां का जाना वो जानते हैं नहीं ये रस में कहां का आना कहां का जाना वो जानते हैं नहीं ये रस में महां है वादे की भी ये सूलत कभी तो करना कभी न करना तुम्हे कसम है हमारे सर की हमारे हक में कमी न करना सितन ही करना जबा ही करना टियरी तो है बात जहरन को हो उनके मतलब एकीना क्यों हो के उन से जो इलतिजा से कहना बजब है उनको कोही ना करना तुम्हें कसम है हमारे सर की हमारे हक में कमी ना करना सित्म ही करना जफाहे करना निगाहे उनको कभी न करना तुम्हें कसम है हमारे सर की हमारे हक में कमी ना करना सित्म ही करना जफाहे करना गुलबहर बानो साहिबा हमारे साथ यहां जाहिद अफाक साब बैठे हैं, मौझूद है हमारे साथ इस मेह फिल्म है यह मुम्किन है के इनकी कोई मशूर घजल आप हमें सुनाएं यह मशगला है किसी का ना जाने क्या चाहे ना फासनों को मिटाएं ना पैसला आचाहे यह मशगला है किसी का ना जाने क्या चाहे मेरी बी साथ है क्या मैं हूँ बल्के आवारा मेरी बी साथ है क्या मैं हूँ बल्के आवारा बुडा के ले चने मुझे को जिधर रवा जाए ना फासलों मिटाए ना पैसला चाहे ये मश्गला है किसी का ना चाने का चाहे जो असली चेहरा दिखाता है तर्शमार ना चाहे जो असली चेहरा दिखाता है तर्शमार ना चाहे उस आइने की तरफ को देखना चाहे उस आइने की तरफ को देखना चाहे ना फासलों को मिटाए ना पैसला चाहे ये मश्गला है किसी का ना जाने क्या चाहे ना जाने क्या मेरे सयाद का इराद है ना जाने क्या मेरे सयाद का इराद है चला चुका है नशेमन अब और क्या चाहे चला चुका है नशेमन अब और क्या चाहे ना फासलों को मिताए ना पैसला चाहे ये मश्गला है किसी का ना जाने का चाहे अजार ओंडू दुने बाद है हजार ओंडू दूबने वाले बचा लिये लेकिं हजारों दूबने वाले बचा लिये लेकिं उसे मैं कैसे बचाओं जो डूबना चाहे ना पास लोगो मिटाए ना पैसला चाहे ये मशगला है किसी काना जाने क्या चाहे एक फरमाईश हमारे पास और है एक बहुत ही खुबसूरत खजल सबा अकबर अबादी की जवानी जिन्दगानी सुनाते है ये हमारी आखरी घजल होगी इस महफिल की बहुत बहुत शुक्रिया आपका यहाने का बहुत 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 शुक्रिया दा करना चाहती है हमारे हाजरीन में सलामत साथ हमारे साथ मौजूदे एक बार और इनके लिए तालिया हो जाए जाहिद साहब भी हमारे साथ मौझूद हैं इनके लिए एक दफ़ा और कहीं जो हुआ हैं बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ यहां मौझूद है बहुत बहुत के साथ मैं आपकी मेजबान जेपाली आपके सामने फिर हाजर होंगी तब तक के लिए मेरी तरफ से खुदा हाफिज अब हम सुनते हैं इस महफिल की आखरी घजल के ऐखरी तरफ के या ? जवानी जिन्दगानी है जवानी जिन्दगानी है नथ तुम संझे नहुं संझे जवानी जिन्दगानी है जवानी जिन्दगानी है तुम समझे ना हम समझे ये एक ऐसी कहानी है तुम समझे ना हम समझे जवानी जवानी हुमारे और तुम्हारे वास्ते मेरे एक नया अपन था हुमारे और तुम्हारे वास्ते मेरे एक नया पन था मगर दुनिया पुरानी है मगर दुनिया पुरानी है अब तुम समझे तुम समझे जवानी जवानी गुजारी ही है जवन उठिने में और मनाने में गुजारी है जवन उठिने में और मनाने में गड़ी पर की जवानी है गड़ी पर की जवानी है तुम समझे ना मं समझे जवानी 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 बदय तुम निगाही ने किया फुस्वा महाबत को बदय तुम निगाही ने किया फुस्वा महाबत को फुस्वा महाबत को ये किसकी महरवानी है ना तुम समझे ना हम समझे जवानी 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 जव ना तुम संझे ना संझे जवानी, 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 जवानी हमारे अल, तुम्हारे वासते में, एक नयापन था एक नयापन था मगर दुनिया पुरानी है, मगर दुनिया पुरानी है, ना तुम संझे ना संझे जवानी, जवानी